आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हमें इस क्वेश्चन में दे रखा है कि the area of an equilateraltriangle, ठीक है, तो area of the equilateraltriangle क्या बोल रखा है कि ऑफ side ए, ठीक है, तो एक side ए है जो फीट ए फीट है हमारा, ठीक है, तो रीच कर रहा है किस रेट से, 4 sq.ft पर सेकेंड से। तो बोला है कि rate at which the perimeter is increasing, ठीक है, तो ऐसा कुछ बोल रहा है। तो इन्होंने दे क्या रखा है कि एरिया, यानी कि अगर मैं कैपिटल ए से एरिया बोलूँ तो D A upon D T दे रखा है, वो क्या है 4 sq.ft पर सेकेंड, ऐसा कुछ दे रखा है। तो ये D A upon D T इन्होंने दे रखा है, मैथमेटिकल नोटेशन में अपन यहाँ पे लिख लेते हैं। और पूछा क्या है, rate at which perimeter, perimeter को पी बोल देता हूँ तो D P upon D T हमसे पूछ रखा है, जबकि side हमारे equilateraltriangle का जो side है, side की लेंथ दे रखी है ए फीट, ठीक है, तो ए फीट हमें side की लेंथ दे रखी है, ऐसा कुछ दे रखा है। तो यहाँ पे देखो, सबसे पहले अगर अपन यहाँ पे देखें तो एरिया क्या होता है equilateraltriangle का, एरिया होता है root three by four side का स्क्वायर, और side हमारा ए यूनिट ए फीट है मान लो, तो ए का स्क्वायर ऐसा हो जाएगा। अगर मेरे को चाहिए D A upon D T तो अपन क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट कर देंगे बोथ side. तो अगर मैं डिफ्रेंशिएट कर दूं बोथ side तो मेरे को मिल क्या जाएगा यहाँ से, अगर अपन डिफ्रेंशिएट करें तो ये हो जाएगा D A upon D T is equal to root three by four तो हमारा कांस्टेंट है तो बाहर रहा, ए स्क्वायर का डिफरेंस टू ए और यहाँ पे D A upon D T मिल जाएगा, ठीक है। अब देखो हमें D A upon D T का वैल्यू मालूम है 4 sq.ft पर सेकेंड, तो यहाँ पे लिख दो 4 और ये हो जाएगा root three by four into two, और ए की वैल्यू इन्होंने दे रखी है, वो क्या है हमारा ए का वैल्यू, ए का वैल्यू इन्होंने नहीं दे रखा है, ए को ए ही बोल दो, और D A upon D T, तो D A upon D T, तो यहाँ से वैल्यू अपन निकाल लेते हैं। तो ये 2 से ये 4 कैंसिल 2 बार में, तो क्या आ गया, यहाँ से आ गया A into D A upon D T की वैल्यू आ गई, वो क्या आ रही एट अपॉन रूट थ्री आ रहा, ठीक है। तो यहाँ से D A upon D T अगर मैं लिखूँ तो वो क्या हो जाएगा, D A upon D T हो जाएगा eight upon A root three हो जाएगा, ठीक है। तो D A upon D T हमारा ये मिल गया। अब हमें चाहिए था rate at which perimeter is increasing. अब पेरीमीटर अपन जानते हैं क्या होता है, थ्री ए, जबकि side लेंथ अगर ए हो, ए फीट, तो थ्री ए अपन बोलेंगे पेरीमीटर। हमें इसको करना है differentiate both side with respect to T, तो यहाँ से क्या मिलेगा मेरे को, D P upon D T is equal to 3 constant है, ए का differentiation D A upon D T हो जाएगा। तो यहाँ से D P upon D T मेरे को निकालना था, वो क्या आ रहा, 3 तो कांस्टेंट है, और D A upon D T की वैल्यू हमने निकाल रही है eight upon A root three, eight upon A root three. तो यहाँ से वैल्यू हमें क्या मिल गई, D P upon D T की वो आ रही है हमारी वैल्यू ट्वेंटी फोर या तो इसको अपन कैंसिल कर ले तो ये रूट थ्री बार में कैंसिल होगा तो ये आ गया eight root three upon A आ गया। तो D P upon D T हमारा क्या आ रहा? Eight root three upon A और इसको अपन क्या बोलेंगे? फीट पर सेकेंड ठीक है? तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। पेरीमीटर किस रेट से इंक्रीज करेगा? इस रेट से। जब हमारा ए फिट उस साइड का लेंथ है equilateraltriangle का। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।